नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करने वाला हूं भारतीय बाजार के बारे में। कल के सेशन में एक शानदार और तूफानी तेजी देखने को मिल सकती है आप सभी को, लेकिन उस तेजी के बाद आपको क्या करना है ये इंपॉर्टेंट होने वाला है। कल के सेशन में आपको एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिलेगी और जहां ओपन होंगे बाजार उसके बाद आपको कैसे अपनी पोजीशन बनानी है, क्या बाय साइड पे और खरीदारी करनी चाहिए या फिर वहां पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए। देखिए शॉर्ट और प्रॉफिट बुक करने में बहुत बड़ा फर्क होता है। आप प्रॉफिट बुक कर रहे हैं that means आपकी पहले से पोजीशन थी, अब आपको पैसा मिल रहा है, आप कह रहे हैं ठीक है मैं बुक कर रहा हूं। इसका ये बिल्कुल नहीं मतलब नहीं होता कि यहां से अब बाजार गिरेगा, मैं प्रॉफिट बुक कर रहा हूं मतलब बाजार गिरेगा। ये जिसकी यहां से मेंटेलिटी है ना वो गलत सोच है। शॉर्ट करने का मतलब होता है आप एक ऐसी पोजीशन बना रहे हो जहां पे आपको लगता है बाजार गिरेगा और गिरेगा तब आपका पैसा बनेगा। और प्रॉफिट बुक करने का मतलब ये होता है कि ठीक है यार मैं सेटिस्फाई हूं अपने पैसे से, मैं यहाँ पे बुक कर रहा हूं, थोड़ी देर वेट करता हूं, मुझे डर लग रहा है बाजार ऊपर है और ऊपर जाएगा तो फिर दोबारा लेंगे, तो वो बात अलग पड़ जाती है। काफी लोग सोचते हैं कि प्रॉफिट बुक करने का मतलब है कि बाजार यहां से गिरने वाला है, ये गलत सोच है। अब कल के सेशन में जो तेजी बन सकती है उसके पीछे का रीजन मैं आपको देता हूं। ग्लोबली मार्केट्स तूफानी रैली दिखाते हुए दिखे आपको। America के बाजार में तो आपने फ्राइडे के सेशन में एक हैवी वॉलेटिलिटी देखी, लगभग 200 पॉइंट्स ऊपर हुए, 600 पॉइंट्स तक ऊपर गए, इनफैक्ट 600 तो नहीं 500 550 तक। फिर लगभग 11 बजे गिरना शुरू हुए, 2 बजे के समथिंग लाल निशान में फिसल गए और फिर वहां से दोबारा कहीं ना कहीं 400 पॉइंट ऊपर बंद हुए। उनके पीछे जो उनकी तेजी के पीछे का रीजन था वो था उनका जॉब्स का डाटा। अब वो कहते हैं ना कि बाजार में अगर बाजार को ऊपर जाना है तो उसे कुछ भी मिल जाए, कोई भी खबर मिल जाए वो ऊपर चला जाएगा, नीचे जाना है तो कुछ भी हो जाए वो नीचे चला जाएगा। जॉब्स डाटा तो आया तो जॉब्स डाटा में नौकरी तो ज्यादा निकली लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता हुआ दिखा और उसको भी मार्केट ने पॉजिटिव ले लिया। मार्केट ने कहा कि भाई अब इसकी वजह से जो रेट हाइक्स हैं वो स्लो हो जाएंगे। अब ये कोइंसिडेंस मेरे रिलेट नहीं कर पा रहा, बट ये बाजार को लगा, ये खबरें छपी और भाई बाजार ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखा आपको। अगर मैं आपको ओवरऑल मार्केट्स के बारे में बताऊं तो यहां आपको देखने को मिलेगा, चाहे वो एशिया के बाजार हो, यूरोप को, यूरोप के बाजार हो या फिर वो यूएस के बाजार हो, सारे ही बाजार में एक तूफानी रैली देखी है आप सभी ने। चलिए एशिया के बाजार से स्टार्ट करते हैं। तो निकई को छोड़ देते हैं जहां पे डेढ़ परसेंट की गिरावट थी, बाकी आप देखिए शंघाई ढाई परसेंट की रैली। कहीं ना कहीं आप कोई भी मार्केट उठा के देख लीजिए, न्यूजीलैंड के मार्केट में भी आधे परसेंट की तेजी, निफ्टी हमारा फ्लैट बंद हुआ था कहीं ना कहीं। आप मलेशिया देखिए, ताइवान देखिए, सब ऊपर। अब आते हैं यूरोप में, फिटसी दो परसेंट ऊपर, डैक्स ढाई परसेंट, कैक पौने तीन परसेंट। तो यहां पे आपको क्लियरली देखने को मिल रहा है कि किस हिसाब से रैली देखने को मिली है। अगर मैं यूएस के बाजार पे आऊं तो नेस्डेक और डाउ जोन्स में सवा सवा परसेंट की तेजी देखने को मिली है। ब्रॉडर बेस रैली थी America के बाजार में, रसल 2000 लगभग 1.13% ऊपर था।
तो कहना ये चाहते हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली कि ग्लोबली बाजार रैली कर रहे हैं। तो इन सबको देखते हुए भारतीय बाजार में भी एक अच्छे संकेत आ रहे हैं और इसी के चलते SGX Nifty लगभग 18,300 के लेवल्स के ऊपर ट्रेड करती हुई आपको दिखी है। तो एक गैप अप ओपनिंग तो हमारे लिए तैयार है। अब इसके बाद क्या करना है ये मैटर करता है। अब मैं आपको ध्यान से सुनिए जो बोलने जा रहा हूं। बाजार अभी हमारा जो क्लोजिंग दी है वो 18,117 पे है। मार्केट इन केस 18,200 या 225 के अराउंड खुलती है तो वहां आपको ना प्रॉफिट बुक करना है और ना ही आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है। वहां आप चाहें तो फ्रेश एंट्री भी ले सकते हैं, यानी कि प्रॉफिट बुक तो करना नहीं है, लेकिन आपके पास एक ऑप्शन और है, अगर आपने अभी तक नहीं खरीदा तो आप ये मत सोचो बहुत बढ़िया, आप ये सोचो कि मेरे पास मौका मिल रहा है खरीदने का। 18,225 के आसपास खुले तो इसके लिए ब्रैकेट में एक कंडीशन अप्लाई है। उस कंडीशन में आपको एक चीज देखनी है, केवल एक चीज। भाई पैसा बनाना है तो थोड़ी तो मेहनत करनी पड़ेगी ना, वो है डाउ फ्यूचर्स। कहां से देखना है, कैसे देखना है, किसी से पूछना नहीं है, सिंपल गूगल पे जाके डाउ फ्यूचर्स सर्च करना है। एंड नौ बज के आठ मिनट पे आपको मार्केट सेटल होता हुआ दिखे अठारह दो सौ पच्चीस, दो सौ तीस या दो सौ बीस के आसपास। डाउ फ्यूचर फ्लैट या पॉजिटिव हो तुरंत खरीदो। रैली अठारह तीन सौ तक बननी चाहिए मिनिमम, और मोर देन that उससे भी ऊपर बन सकती है, ठीक है। अब बाजार अगर अठारह तीन सौ के आसपास आपको खुलते हुए दिखे, America के बाजार फ्लैट या पॉजिटिव दिखे, वहां फ्रेश एंट्री की राय नहीं दूंगा मैं, और मुझे लगता है आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। हाँ, ऐसा हो जाए भाई अठारह हजार, अठारह हजार तीन सौ पे बाजार खुल रहे हैं और डाउ फ्यूचर सौ डेढ़ सौ पॉइंट और ऊपर है, तो फिर आप ले सकते हैं, ये भी आपके पास ऑप्शन है। इंडेक्स लेवल पे मार्केट फ्रेश हाइज लगाने के लिए तैयार हो रहा है ऐसा दिखता है, क्योंकि अब नियर बाय कोई भी आपके लिए इवेंट भी नहीं है, दिसंबर में आएंगे सारे इवेंट, तो ये बीस पंद्रह बीस दिन जो है वो आपके लिए फ्री पड़े हैं। तो मार्केट इंडेक्स लेवल पे तो फ्रेश 52 वीक हाई लगा सकता है डेफिनेटली, क्योंकि ये सब क्लियरली दिख रहा है। लेकिन इस बीच में स्टॉक्स भगे क्या? स्टॉक नहीं चले हैं, वो मुझे भी पता है, आपको भी पता है। लेकिन यहां आप एक गलती मत करना, यार मेरे शेयर नहीं चल रहे, मार्केट तो ऊपर है, तो मैं इन शेयर्स को बेचता हूं, ये खराब है शायद, मैं ये शेयर लेता हूं जो चल रहे हैं, जो 52 वीक हाइज पे ट्रेड कर रहे हैं। तो अगर आपने ऐसा करा तो आप सबसे बड़ी गलती कर दोगे, और बाजार दोबारा गिरा तो वो 52 वीक हाई वाले तो गिर जाएंगे, लेकिन जो नहीं चले थे वो नहीं गिरेंगे, जो आपके पास ऑलरेडी है। तो अपनी पोर्टफोलियो से छेड़खानी मत करना, ये देखते हो कि बाजार चल रहा है, मेरी पोर्टफोलियो के शेयर्स नहीं बढ़ रहे हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं आपके नहीं, यहाँ 80% पब्लिक ऐसी है जिसके शेयर्स नहीं चल रहे हैं, क्योंकि शेयर्स नहीं चले, इंडेक्स लेवल पे स्टॉक्स, आ, मार्केट चली है, तो ये आपको समझना होगा। इसमें स्टॉक्स कब चलेंगे, इसके दो रीजंस हो सकते हैं। मार्केट फ्रेश हाइज लगा दे, उसके बाद मार्केट कंसोलिडेशन चले और स्टॉक्स भागे, ये हो सकता है। या फिर मार्केट में जान ही नहीं है, मार्केट केवल इंडेक्स लेवल पे बाइंग हो रही है और अभी गिरने लगे तो फिर वापस गिर जाएगी मार्केट, सिंपल सी बात है। लेकिन जब स्टॉक्स चलेंगे तो बाजार चलेगा, सिंपल मैं आपको बता रहा हूं। अभी इंडेक्स लेवल पे चल रहा है, आप अपने स्टॉक्स के साथ बने रहना, बिल्कुल भी छेड़खानी मत करना। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको मैं क्लियरली समझा पाया हूँ। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.